हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो मैं लेके आई हूँ हर रोज़ की तरह एक बहुत ही काम की वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आज की वीडियो कितनी इंटरेस्टिंग होने वाली है। साथ ही फ्रेंड्स आपकी जो रोज़ रोज़ की परेशानी है वो मिटने वाली है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, साथ ही लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो यहाँ देखिए मैंने आटा लगा लिया है और अब मैं बना रही हूँ रोटी। तो पहले हम छोटी-छोटी लोइयाँ तैयार करेंगे और देखिए जब भी हम लोई बनाते हैं तो हमारे हाथ में आटा क्या है लग जाता है, चिपक जाता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सूखा आटा अपने हाथ में लगा लेना है। इससे देखिए बिल्कुल भी हमारे हाथ पे आटा नहीं लगेगा और अच्छे से लोई बन जाएगी। अब देखिए हमें एक रोटी बनाना है। फ्रेंड्स ये वाली जो वीडियो है आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है और हर रोज़ की जो परेशानी है आपकी वो हमेशा के लिए ही ख़त्म हो जाएंगी। तो करना क्या है कि देखिए पहले आप एक रोटी बना लीजिए। रोटी बनाने के बाद आपको लेना है नेल पेंट। तो देखिए नेल पेंट आप कोई सा भी कलर का ले सकती है, कोई सा भी नेल पेंट ले सकती है। जिससे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे डार्क पिंक कलर का नेल पेंट लिया है। अब मैं इस रोटी के ऊपर एक साइड में देखिए थोड़ा-थोड़ा नेल पेंट इस तरह से डाल देती हूँ। अब देखिए हमें रोटी के ऊपर अच्छे से एक साइड में अंगुली से हम हल्का हल्का करके इसको फैला लेंगे। फैला लिया। अब हम दूसरी साइड को हम इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। देखिए कुछ इस तरह से। और जो भी नेल पेंट लगी है वो हम ऊपर की तरफ इस तरह से पोंछ लेंगे। पोंछने के बाद हमें इसको फिर से फोल्ड करना है। अब आपको लगता है कि ये थोड़ा बड़ा है तो इसको आप और फोल्ड कर दीजिए कुछ इस तरह से। देखिए कर लिया। अब हमें जैसे हम रोटी बनाते हैं, जो हम पूरी बनाते हैं अंदर पोलोथन, देखिए वही आपको रोटी यहाँ पे बनाना है। आप चाहे तो इसको मोटी रख सकते हैं, चाहे इसको पतला रख सकते हैं। अब देखिए मैंने थोड़ा सा तो इसको बेला है, फिर हम हाथ से इसको मथ लेंगे, कुछ इस तरह से फैलाएंगे। इससे देखिए रोटी क्या है, स्मूथ होती है, सॉफ्ट होती है। फ्रेंड्स वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और ना ही आप वीडियो को बीच में छोड़ें, क्योंकि यहाँ मैं कुछ ऐसा आपको बताने जा रही हूँ जो देखने के बाद आप हैरान रह जाओगे। क्योंकि अगर आधी अधूरी आप वीडियो देखोगे तो बिल्कुल भी आपके काम नहीं आएगी, उल्टा आपको नुकसान करेगी। तो ये आपको पूरा वीडियो देखना है। अब देखिए क्या करना है कि मैंने एक बार फोल्ड किया और फिर से इसको हाथ से इस तरह से हमें फैला लेना है। इस तरह से फ्रेंड्स हमें दो तीन बार ये प्रोसेस करना है। जैसे कि मैं एक बार कर ली हूँ, अब देखिए दूसरी बार भी कर रही हूँ। देखिए अब हमें तीसरी बार भी इस तरह से फोल्ड इसको करना है और फैलाना है।
देखिए इस तरह से। फ्रेंड्स, मैं आपसे बार बार बोल रही हूँ कि इस वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें और ना ही आपको आधी वीडियो देखना है। वीडियो को आप पूरा देखोगे तभी आपको ये जो मैं बना रही हूँ, क्या आगे हम इससे बनाने वाले हैं, क्या ये काम आने वाली है रोटी। क्योंकि अगर नेल पेंट की जो हम रोटी खाते हैं हमारे खाने में, तो देखिए ये कोई काम नहीं आती है। इसका हम क्या करने वाले हैं ताकि क्या है कि हमारी जो परेशानी है अभी बरसात के मौसम में, गर्मियों में जो परेशानी है वो कैसे मिटेगी, तो वीडियो को पूरा देखोगे तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और आपकी परेशानी मिटेगी। तो करना क्या है कि यहाँ देखिए आप देख सकते हो मैंने एक रोटी की तरह जो पूरी होती है उसका शेप इसमें दे दिया है। अब चलिए हमें इसको सेकना भी है, जैसे हम नॉर्मल रोटी को सेकते हैं वैसे ही हम इसको सेकेंगे। तो फ्रेंड्स जब भी आप ये काम करें तो ध्यान रहे कि एक तो बच्चे आपके पास बिल्कुल भी ना रहे हैं, और जब भी आप ये बेलन चकला यूज़ कर रही हैं उसको देखिए आप अच्छे से धो ले साबुन लगा के रोटी बनाने के बाद। और अगर आप के पास कोई एक्स्ट्रा है टूटा फूटा तो उससे भी आप ये रोटी बना सकती हैं। आप देखिए जब भी आप रोटी को सेके तब क्या है कि तवा मांजा हुआ नहीं चाहिए, एकदम जो पुराना होता है वो तवा आप ले लीजिए और उसके ऊपर ये रोटी को सेकना है। सेकने के बाद अगर आप हर रोज़ का जो तवा यूज़ करती हैं अगर उस पर ये सेक रहे हैं तो अच्छे से उसको मांज लीजिएगा। आप देखिए यहाँ मैंने थोड़ा थोड़ा करके इसको सेक लिया है। चलिए अब हम इसको चिमटे से सेकते हैं। फ्रेंड्स अभी तक आपको समझ में नहीं आया होगा कि हम इस रोटी का क्या करने वाले हैं, क्योंकि नेल पेंट डाला हुआ है तो हम तो खाने वाले नहीं हैं, तो आखिर क्या करेंगे। अब देखिए यहाँ मैंने एक रोटी की तरह अच्छे से इसको सेका भी है, रोटी बनाया भी है। और जब हम घी लगाते हैं पलोथन में रोटी बनाते इस टाइम, उस टाइम हमने नेल पेंट का इस्तेमाल किया है। आप देखिए एक प्लेट में मैंने इसको रोटी को निकाल लिया है, सिक चुकी है अच्छे से, और हम रोटी पे देखिए घी भी लगा रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कितना अमेजिंग आज की वीडियो होने वाली है। तो अब देखिए आप देख सकते हो मैंने घी लगा लिया है और चाकू से हम इस रोटी के ऊपर जो घी है वो फैलाएंगे। देखिए इस तरह से फैलाने के बाद अब हमें छोटे-छोटे पीस इसके कट करने हैं। फ्रेंड्स ये वाली जो वीडियो है आज तक यूट्यूब पर किसी ने नहीं बताई होगी, ये वाली वीडियो पहली वीडियो है। मैं आपको गारंटी के साथ बोलती हूँ, कहती हूँ कि आज तक ये वाली वीडियो है वो किसी ने नहीं बताई। बहुत ही काम आएगी फ्रेंड्स, जब आप एंड तक वीडियो देखोगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपकी जो परेशानी है वो हमेशा के लिए ही ख़त्म हो जाएगी। अब आप देख सकते हो देखिए रोटी अच्छे से सिक चुकी है और अंदर से भी आप देख सकते हो नेल पेंट दिख रही है। चलिए यहाँ हम एक के ऊपर रखेंगे और अब दूसरा कट लगाएंगे। अब देखिए हमें इस तरह से रोटी को पीस को अलग-अलग कर देना है। करने के बाद आप चाहे तो छोटे-छोटे पीस इसके और कट कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स अब आप समझ ही चुके होंगे कि हम इसका कैसे यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए फ्रेंड्स अभी बहुत से परेशान हैं चूहों को लेकर, क्योंकि बहुत से कमेंट भी आ रहे थे कि हमारे घर में इतने सारे चूहे हो रखे हैं। बहुत से हमने बाहर वाली जो मार्केट दवाइयाँ हैं वो भी यूज़ की है, घर में हमने home remedy भी यूज़ किया है, फिर भी इतना रिजल्ट हमें अच्छा नहीं मिल पा रहा है। तो हम ऐसा क्या करें जिससे हमारे घर में जो ढेर सारे चूहे हो रखे हैं वो बिना मारे ही हम घर से बाहर निकाल दें। तो फ्रेंड्स ये वाला जो home remedy आज हमने घर पे बनाया है, जैसे कि हमने नेल पेंट डाल के एक रोटी बनाई है, इससे फ्रेंड्स आपके जो रोज़ रोज़ की समस्या है चूहों को लेकर वो हमेशा के लिए ही ख़त्म हो जाएगी। अब देखिए हमें इस रोटी को कैसे रखना है ताकि हमारे घर में जो भी चूहे हैं वो हमेशा के लिए ही घर छोड़ के बाहर चले जाए। तो करना क्या है कि आपको देखिए रात के टाइम जब किचन का सारा काम निपट जाता है, खाना वाना, तो उस टाइम किचन को अच्छे से साफ़ करने के बाद आपको ये रोटी को टुकड़ा देखिए इस तरह से एक एक करके डालना है और थोड़ा देखिए आपको डालना है गैस के ऊपर। ध्यान रहे कि गैस के ऊपर कोई भी एक्स्ट्रा सामान खाने का नहीं रहना चाहिए, एकदम अच्छे से साफ़ सुथरा रहना चाहिए। और अब देखिए हम गैस के ऊपर भी रोटी का टुकड़ा डाल देंगे ताकि क्या है चूहे पूरे किचन में घूमते हैं गैस के ऊपर, गैस के नीचे, तो इस बात को आपको पूरा ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स ये वाला जो तरीका है आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा। जो भी आपकी परेशानी है रोज़ रोज़ की चूहों को लेकर वो हमेशा के लिए ही मिट जाएगी। तो फ्रेंड्स आपको आधी अधूरी वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखनी है, ख़ास तौर पर ये वाली वीडियो, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में रोटी में नेल पेंट डाला था, तो इसलिए आपको बिल्कुल भी कोई नुकसान ना हो, ना आपके बच्चे को नुकसान हो। और ये वाली वीडियो आप पूरा देखोगे तभी आपको समझ में आएगा कि क्या हम इस रोटी से करने वाले थे। तो फ्रेंड्स घर से चूहे भगाने का ये देसी उपाय आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।